Friends, CGST East Delhi commissionerate के ऑफिसर्स ने दो लोगों को जीएसटी fake invoice में डीलिंग करने के कारण अरेस्ट कर लिया है। दोनों व्यक्ति में से एक का नाम नरेश ढोंडियाल है तो दूसरा देवेंद्र कुमार गोयल है, जो कि एक चार्टर अकाउंटेंट भी है। दोनों ने कई फर्जी फर्में बना रखा था। दोनों व्यक्ति Essel group का पूर्व एम्प्लॉय था। यह दोनों व्यक्ति अपने फेक फर्म्स के द्वारा फेक इनवाइसेज मार्केट से कलेक्ट करता था, साथ ही अपने फेक फर्म्स के द्वारा इनएडमिसिबल आईटीसी को Essel group के कंपनीज को ट्रांसफ़र करता था। फ्रेंड्स, अभी तक के जांच में यह पता चला है कि इन दोनों ने 392 करोड़ रुपीस का फेक आईटीसी को Essel group को ट्रांसफ़र किया है। इस प्रकार ये लोग अभी तक 3000 करोड़ रुपए का fake invoice का कारोबार कर तीन सौ बिरानवे करोड़ रुपए के फेक आईटीसी को पास किया है। फ्रेंड्स, इसका इफेक्ट क्या होगा यह आपको बता रहा हूँ। एक तो Essel group कंपनीज को फेक आईटीसी का बेनिफिट मिलेगा, साथ ही वह फेक invoice के बेसिस पर अपने एक्सपेंडिचर को बढ़ाकर दिखाएगा, जिससे कि उसका नेट प्रॉफिट कम होगा और उसे कम इनकम टैक्स पे करना पड़ेगा। इसके अलावा इस कंपनी के ट्रांजैक्शंस fake invoice के कारण इन्फ्लेटेड रहेंगे और मार्केट में ऐसा लगेगा कि यह कंपनी सही में इतना बड़ा कारोबार कर रही है। इससे लोगों के मन में इस कंपनी के प्रति पॉजिटिव थिंकिंग जनरेट होगी और लोग इसके शेयर के प्रति अट्रैक्ट होंगे और इसके शेयर्स के प्राइस इंक्रीज होते जाएंगे। फ्रेंड्स, इसके अलावा ये कंपनी अपने फेक इन्फ्लेटेड ट्रांजैक्शंस के कारण बैंक से ज़्यादा लोन ले लेंगे, अपने बैलेंस शीट में उस गुड्स के स्टॉक को दिखाएंगे जो कि उसके पास है ही नहीं, इसके बदले ज़्यादा कैश क्रेडिट ले सकते हैं। फ्रेंड्स, इस प्रकार fake invoice का रैकेट एक साथ GST department, income tax department, banks, इन सभी को चूना लगाने का काम करते हैं। तो दोस्तों, यदि आप लोगों के नज़र में इस तरह के लोग नज़र आए तो इससे सावधान रहने की ज़रूरत है। Friends, that's all in this video. यदि यह वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो इसे लाइक और शेयर करें और इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर लें। Friends, thanks for watching and subscribing.